कुछ पंक्तिया याद आ रही है सच्चाई चुपाई गई अफ़ा उड़ाई गई बात कुछ और थी बताई कुछ और गई वो वीडियो पर सो प्रताब गड़ का बताया जा रहा है जो की जूट है वो वीडियो आज से एक गेर साथ पुराना 2023 वरिंदावन का है क्या आपके माता पता ने आपको कभी नहीं डाँटा क्या आपके गड़ु ने आपको कभी नहीं डाँटा अगर देश की इतने बड़े संत जगद गुरु श्री रामदा चारी जी ने मुझे डाँट भी दिया तो इसको देश का सबसे बड़ा मुद्दा क्यों बनाया जा रहा है ये तो किसी ने नहीं डाला कि जगद गुरू रामदला चारे जी ने उसके बाद मुझे अपने रूमियों भी बुगाया था और अपना आशिरवाद भी दिया था लेकिन आपने बोला की जामदला चारे जी ने मुझे जानता अरे आपके गुरू ने भी तो आपको आठ साल की उम्रे में कभी जानता होगा नो साल की उम्रे में कभी जानता होगा क्या आपसे आठ साल की उम्रे में नो साल की उम्रे में कभी गरती नहीं होई क्या वो कहने हैं आप स्कूल नहीं गई अड़े मैं स्कूल जाता हूँ और आज ऐसी स्थिती आ गई है कि मुझे इतनी ज़्यादा टोनी कर रही है कि मैं इन लोगों के वज़ा से स्कूल नहीं जा पा रहा हूँ मेरे वज़ा से मेरे भेन्विस को नहीं जा पा रही है आपको सूशल मीडिया पर बहुत कुछ कहा जा रहा है कई गंदी-गंदी बाते भी आ रही हैं उसमें लिखी हुई इसके लावा कुछ हमने सुनाएं फून कॉλ्स आ रही हैं अपके घर पर परिवार वालों पर सुपार्वाल के पास इसमें भी कुछ कहा जा रहा है तो इस सब पर आप ताव क्या दो के पास रोज 500-1000 कोर्स आ रही है और देखी जैसे दिवादी आ रही है सब दिवादी की तियारी कर रही है दिवादी की शोपिंग कर रही है और मेरे घरवादों के पास कोर्स आ रही है कि आप घर से भार नहीं निकल सकती आपको जान से मार दिया जाएगा तो ये मेरे पिताजी के पास मेरे घरवादों के पार स्कोर आ रही है अब मेरे मैया को तो कोर्स उठाने से भी दर्दग रहा है क्या किसारती बाते जो हैं वो दी जा रही है कुछ आपने सुना देखा देखिए अभी तक मुझे मोटा तोच्छा बुल रहे थे तक हमने सोचा कि उनका वेपार चल रहे हैं वो कमा रही है लेकिन अब बात मेरी भक्ती क्या गई मेरी भक्ती को नकली का जा रहा है अब हम मरदाश नहीं करेंगे कई तरह के आरोप आप पर लगे कहा गया कि आप मंच पर चले गए मंच की मर्यादा भंगो गई उसकी वज़ा से सासाथ रामबदाश चारे जी के लिए आप क्या सूचते हैं क्या आपका कहना है तुनों चीते में आपसे जाना चाहते जगत गुरु श्री रामबदाश चारे जी के दर्शन कड़के मैं भक्ती में जीन हो गया था तो मुझे रखता है कि मेरे से मंच की गड़िमा भंग हुई तो ये मेरी करती थी उसके बाद मैंने मंच में कभी ऐसे नहीं किया क्या सूचते आप रामबदाश चारे जी के लिए क्या आपके विशार है देखे रामबदाश चारे जी की दांट में भी एक प्रेम चिपा हुआ होता है उन्होंने मुझे दांटा इसको भी मैंने आशिरवास फिरू भी समझा और मेरे उपर ये जो आरोब लगाए जा रही है ये वो थी दुर्भाग्य की बात है और कई चैनल मुझे कई दोग मुझे धरम गुरू और संत कह करके भी पुकार रही है ख्रिप्या ऐसा ना करे अभी तो मैं मेरे कानाजी का मेरी राधा यानिका मेरी रामजी का एक भक्त हूँ मैं तो धरम को सीखने के प्रेयास में हूँ तीर्थों के दर्षन करता हूँ तीर्थों के दर्षन करता हूँ ज्यानि संतों से मिलता हूँ उनसे समझता हूँ उनसे सीखता हूँ मैं तो सनातन धरम का प्रचार करना चाहता हूँ क्या हुआ था वो मंच वाली बात एक बार दरूर बता दीजे आप क्योंकि उसी को लेकर मुख्य बाद जो है आप परारोप लगें वह एक बार अगर अगर आप बता पाएं पूरब क्या कुछ हुआ था मंच पे चले गए थी क्या हुआ था जगत गुरू श्री राम भदाचारी जी महाराज नहीं मुझे डांटा था और मेरा तो मानना है कि नांट में भी मैंने आशिरवाद सुरू भी पाया और उसके बाद उन्होंने मुझे अपने रूम में बुदा करके भी आशिरवाद दिया था तो ऐसा क्या था जिसमें आपको डार्ट का सामना करना पड़ा क्या आप कर रहे थे वो जरूर सब जाना चाना देखिए उस सम मैंने ऐसी कोई गरती नहीं की और आपकी गरती आपको एक सीख देती है तो फिर आप जब राम बदरा चारे जी से मिले तो क्या आपने कुछ कहा उन्होंने कुछ कहा तो वो थोड़ा और बताई उसके बारे में क्या कुछ बात हुई क्या रहा जब आप दोबारा मिले उन ने किया है तो क्या आप उस पर कहना चाहेंगे जो दोबारा वीडियो सामने आया राम बदरा चारे जी का उन्हें मूट शम्त का इसमाल किया जी उनकी दांट में तो प्रेम है आशिरवाद है क्योंकि आप बतारे लगाता धंकि आ रही है गंदे गंदे मैसे बेज जा रह काद कि और यह कारे वाही हमने टोलर्स के यीटियोबर्स में खिराफ की है जो की यीटियोबर्स में टोल कर रही है मुझे जान से मालने की धंकी दे रही है जगत गुरु श्री राम अदरा चारे झाल